Welcome to Pooja's kitchen. आज हम आपको बनाने बताएँगे Masala dosa. इसके लिए हम लेंगे इडली राइस डेढ़ कप। अच्छे से धो के इसको भिगो देंगे हम आठ घंटे के लिए और हम लेंगे उड़द दाल आधा कप। इसको भी अच्छे से धो के हम भिगो देंगे आठ घंटे के लिए। चावल में हम डाल देंगे एक चम्मच मेथी दाना, जिससे कि ज़्यादा अच्छी ब्राउनिंग आती है और फर्मेंटेशन में भी काम आता है। अब हम चावल को पीस लेंगे आठ घंटे के बाद और जो दाल हमने भिगोई थी उसको भी पीस लेंगे और दोनों चीज़ों को मिला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे सॉल्ट और वन फोर्थ टीस्पून सोडा और इसको फर्मेंट होने के लिए रख देंगे हम आठ घंटे के लिए। अब हम बना लेंगे फिलिंग तो उसके लिए हम लेंगे ऑयल एक टेबलस्पून, उसमें हम डाल देंगे राई एक चम्मच मस्टर्ड सीड्स के और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे करी पत्ता, लंबा कटा प्याज। अब हम इसमें डाल लेंगे मसाले तो मसाले में हम डालेंगे हल्दी पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्ची थोड़ी कम ही डालेंगे क्योंकि हरी मिर्ची भी हमने डाली है, मेथी पाउडर पिसा हुआ, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर एक चम्मच और जो हमने बॉईल करे हुए थे आलू उसको भी डाल देंगे अब हम और अच्छे से पका लेंगे मैश करते हुए आलूओं को। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब हम Dosa बनाने के लिए नमक और पानी का जो घोल है उसको पहले गरम तवे पे डालेंगे और जब ये एकदम से सूख जाए पानी तब हम इसमें डालेंगे जो बैटर हमने बनाया था जो फर्मेंट हो चुका है और इसको हल्का हल्का से दबाते हुए फैला देंगे पूरे तवे पे। तो एक ही डायरेक्शन में हमने मूव करना है लैडल को, कड़छी को, ताकि अच्छे से फैल जाए। अगर हम दो डायरेक्शन में मूव करेंगे तो Dosa अच्छे से फैलेगा नहीं। अब जब थोड़ा सा पक जाए ये तो हम इसमें डाल देंगे बटर, पूरे पे स्प्रेड कर देंगे डोसे पे।
अब हम इसमें लगा देंगे गार्लिक और रेड चिल्ली की जो चटनी हमने बनाई है, वो पूरे डोसे पे स्प्रेड कर देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है डोसे का। पर अगर आप ज़्यादा मिर्ची नहीं खाते तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसको। अब हम हल्का सा इसको दूसरी तरफ़ से भी पका लेंगे। और देखिए कितना अच्छा पतला एकदम Dosa हमारा तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ी देर दूसरी तरफ़ पका के हम फिर से पलट लेंगे। और अब जो हमने आलू का जो सब्ज़ी बनाई है बीच में फिलिंग करने के लिए डोसे के तो वो मसाला हम अच्छे से फैला लेंगे डोसे में। और अब हम डोसे को फोल्ड कर देंगे। तो लीजिए हमारा जो Dosa है वो तैयार हो गया एकदम क्रिस्पी। अब हम इसको सांभर और चटनी के साथ सर्व कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।